किसान बाईयों, आप सभी कृषक बंदों का फार्म सिग्मा में हर्दिक स्वागत है आज हम इस वीडियो के मात्यम से आप सभी कृषक बंदों को हम गयों फसल में जो लगने वाले कीट हैं उनके बारे में आपको निम्ले लिकित बिंदों पर जानकारी देंगे सबसे पहले हम सामाननी जानकारी देंगे हर कीट का जीवन चक्र क्या है, इसके प्रकोप में लक्षन क्या है और इसके लिए हम किस प्रकार का नियंतरण एवं उसकी रोक ठाम कर सकते हैं मैं सभी किसान में से कहना चाहूंगा कि जुनों ने भी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है जरूर कर लें एवं उसके साथ साथ जो आइकॉन बेल आइकॉन है उसको भी दवाने का कश्ट करें बात आती है ग्यों में जो माहू लगता है माहू के अंदर में जो जीवन चक्रा है वो पूरा नहीं होता है इसको इसके अंदर क्या होता है कि एक को जो अंडा होता है अंडे से वैसक निकलता है वैसक से शिशू निकलता है कि जो माहू है यह जड़ में जाके लगता है इसका पूरा जीवन चक्र नहीं चलता है इसको बुद्धे जड़ माहू रूट एफिट्स और इससे जो पैदावार है वह तीस से पसाफ पश्चस की कमी हो जाती है और इसमें एक तो दो प्रकार के कीट लगते हैं काटने वाले कुतरने और रश उसने वाले कीट अब इन सब के बारे में बात करेंगे जो माहू है इसकी जो पैचान होती है चोटा सा कीट होता है इसको देखा जा सकता है माहू जो है मादा पत्य है जो होती होती है पत्यों पर अंडे देती है और इसमें चोटे चोटे जो शिशू है वो हलके पिले रंके होते हैं और माह पूरा जड़ का रश्चूस लेते हैं जिससे जो ओदा है उपर के और से सूखने लगता है और इसमें जो बाली होती ही महरे रंगे दिखाई देते हैं जब यह आदरता आधिक हो तब इसमें आपको इसके लक्षन सबस्च रूप से दिखाई देते हैं जो अवस्ता होती है उसके बाद वानस्कवतिक अवस्ता बाली विक्रास और पकनी के अवस्ता में यह बहुत ज़्यादा प्रको करने लगते हैं इसके लक्षन आपको दिखाई देते हैं बीज उप्चार जो है इसको थाय में तेक्जेम और फिपरों नीर से कर लेना चाहिए जो चुड़काव है वो सबसे पहले नीम आइल का स्प्रे करें सबसे अच्छा जो है इसके अंदर बहुत चादा कारगर है वह इमीडिया क्लॉटरीड है इमीडिया क्लॉप्रीड जरे वह हो rooted effect के अंदर में बहुती बढ़िया काम करता है बाद में major परणि कर सकते लेकिन अगर हम नीम हैल करेंगे तो इससे जो है वजा कड़वा हो जाएगा जैकि नीम हैल का चिडिकाव तब तक ही करें जब तक हमारी ज़ो गहू है उसमें दूध न भरे डूद भरने के पहले पहले जो बालिया आती है उसी अवस्ताम को नीवायल कर लेना चाहिए उसके बाद जो ये दवाईया है वो हम लक्षन दिखते ही कीड़ा चुरुवात के अवस्ता में जब तक population कम हो तब ही शुरिकाव कर देना चाहिए कटवर्म जो आता है कटवा एल्ली जिसको बोलते है ये इसके अंदर में पूर जीवन चक्र होता है मतलब टिखली से जो है अंड़ा निकलता अंड़े से लार्वी आती है लार्वी से फिर जो पूपा आता है वो जमीन में सुपता वस्ता में पढ़ा रहता है ये जो कटवर्म होता है इसको हमेशा शाम के समय इसका नियंतरन करना चाहिए और ये हलके बुरे रंका होता है इसके लक्षन जो होते है वो जड़ और तने को खाने लगता है पत्तियां पीली पढ़ने लगती है जीरे पूरा पोधा सूख जाता है और इसके जास्ता जो है पोध संक्या भी कम हो जाती है उत्पा दोन और बुरुमत पाविक्षीन हो जाती है रोगता हम करने के लिए वो ही बीजोपचार हम करते है खास करके जो है क्लोरोपाइरिफास है फिवमिथेक्जम एफिप्रोनिल से हम कर लें और जमीन से प्रती एकड़ हम करवाफिर्ण, क्लोरोपाइरिफास, क्लोरेंट्री, प्रोल जो है वो जमीन से हमको दे देना चाहिए बात आती है दीमक की खास करके जितने भी अपने ग्योंग, ग्योंग के पसलों में ही आती है इसके लिए हमको जो पहचान होती है रानी, राजा, जैविक, सैनिक और श्रमिक और ये मटिमिला रंग का होता है उसका नारंगी से लाल भी होता है और काटने और चवाने वाले दान्थ होते हैं इसके और नमी वाले स्थान पर रहीत रहता है लक्षन ग्यों की फजल जब टारंगी के वस्ता मती जब इसका प्रकोब होता है और इसकी बात पत्तियां पीली पढ़ने लगती है और पोस्संक्या में भी कमी हो जाती है जब बीजोप्चार करेंगे इसका तो हम इसको थेक्जैम और फिप्रोनिर से करेंगे और जमीन से जो है कारवा फ्यूरान, क्लोरो पारिफास, नीम खली हम शुरुआत में दे देंगे जब हम आदारखाट डालते हैं उसके साथ में और दूसरा हम जब कच्चा गोबर रख देंगे उसके बाद तो जब धीमक है वो पोदे को छोड़के कच्चे को बरमा जाती यह भी एक तरह का उपचार है अब हैड आर्मी वर्म आता है इसके अंदर में यह जो आर्मी वर्म है वो आर्मी मतलब फोज जैसा जो है यह रात के समय इसके पर में अटेक करता है इसका भी जो है पूर्य पूर्ण तरह से जीवन चेंगर complete metamorphosis उसके अंदर होता है जो तिदली होती है उससे में अंडा आता अंडे से लारी उसमें से प्यूपा मतलब इसके लिएकर हम फिरमोन ट्रेप लगाते हैं पांच एक एकड़ में पूरु पश्चिम उत्तर बश्च प्रकाश को आकर्शित होती है अगर यह आकर्शीत होगा रिए नीचे घंस्रेट एक तसले में रख दें तो उसमें भी जो है घंस्रेट में गिरने से ऑक्सिजन फ्री होने के कारण है तितलियां जो है नश्ट हो जाती है अब इसमें लक्षन होते हैं एक खास करके यह दा क्रमें ट्रेप लगाना बहुत जरूरी है पिनल फास बेवीरा बेसियाना को रेंट्री प्रोल्क्रोपाई जो दवाईया अनुशांसित की गई है इनका हम जो है लक्षन जो दिखें शुरुवात में हम इनका शुड़काव कर देना चाहिए हवा की दिशामें करना एप्लिकेशन जो यह मुबाईल एप्लिकेशन आप देख रहें फाम सिग्मा यह वारे जित्ते विकरता है यह हमारे कृष्चकों को सीधे-सीधे बार कोड से डाउनलोड करा सकते हैं इसकी जो जानकारिया है सटिक परामर्श आपको मिलता है और उसके बाद मुरदा परि आपको मिलेगी मैं अपनी बात को यहीं विराम दूँ इसके पहले में कहना चाहूँगा कि हमारे जितनी भी कृष्चक बंदू है फेस्बुक और इंस्टाग्राम में जाकर कि भी सीधे इससे जुड़ सकते हैं और इस सारी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं धन्यवाद जै हैं